नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में एडुटेरिया वार्षिकांक 2022 का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर 14 और 15 है, मतलब ये लास्ट पार्ट है। इसका पहले 13 पार्ट आपके अपलोड हो चुका है, जो नहीं देखे जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। जो अभी तक भी Telegram group join नहीं किया, Telegram group join कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन पर पांचवीं विश्व कांग्रेस का उद्घाटन आईआईटी दिल्ली में निम्नलिखित में से किसने किया? तो किसके द्वारा किया गया था? तो राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया था। राजनाथ सिंह कौन है? तो भारत के रक्षा मंत्री हैं। तो ए इसका राइट आंसर होगा। इसमें आपको याद रखना है कि जो आपदा प्रबंधन पर जो है पाँचवीं विश्व कांग्रेस का उद्घाटन है, ये कहाँ पर किया गया था? याद रखिएगा कि आईआईटी दिल्ली में किया गया था, ये भी पूछा आपसे जा सकता है। और किसके द्वारा? तो राजनाथ सिंह के द्वारा। नेक्स्ट है कि भारत का पहला, भारत का पहला जो है vertical lift railway sea bridge, vertical lift railway sea bridge किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो तमिलनाडु राज्य में बनाया जा रहा है। भारत का पहला जो है vertical lift railway sea bridge किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो तमिलनाडु में। तो सी इसका राइट आंसर होगा। ये नया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि हाल ही में उत्तराखंड में स्थित किस नेशनल पार्क का नाम बदल के जो है रामगंगा नेशनल पार्क करने की घोषणा की गई है? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की। किसका? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत ने किस देश के साथ 6 लाख से अधिक ए के दो सौ तीन असाल्ट राइफल की खरीद के लिए एक अनुबंध और 2021 से 31 तक सैन्य तकनीकी सहयोग पर एक समझौते पर सिग्नेचर किया है? तो किसके साथ में किया है भारत? तो रसिया के साथ में किया है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि अक्टूबर 2021 में भारत ने किस देश के साथ अजय बारियर संयुक्त युद्धाभ्यास का आयोजन किया है? तो अजय बारियर जो भारत युद्ध अभ्यास किसके साथ किया है? तो ब्रिटेन के साथ में किया है। तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि 100 वर्ष पहले चोरी हुई, 100 वर्ष पहले चोरी हुई अन्नपूर्णा की मूर्ति को हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश से प्राप्त किया है? तो हाल ही में जो उत्तर प्रदेश सरकार ने कनाडा से प्राप्त किया है। तो डी इसका राइट आंसर होगा। हाल ही में कौन सा राज्य अपनी 100% आबादी 18 प्लस को जो है कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो कौन है? हिमाचल प्रदेश है। कौन है? हिमाचल प्रदेश है। नेक्स्ट है कि फुमियो किशिदा को हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पुनः चुना गया है? तो कहाँ के? जापान के। तो बी इसका राइट आंसर होगा। संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति 2021 का छठा संस्करण किन दो देशों के मध्य आयोजित किया गया है? तो भारत और फ्रांस के बीच में। तो बी इसका राइट आंसर होगा।
निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने सड़क दुर्घटना पीड़ितों के लिए रक्षक सड़क सुरक्षा पहल की शुरुआत की है? तो उड़ीसा सरकार ने की है, तो सी इसका राइट आंसर होगा। नवंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस पनडुब्बी को प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी पनडुब्बी के रूप में शामिल किया गया है? तो कौन है? I N S बेला है। कौन है? I N S बेला है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हराकर पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है, तो सही बात है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के रूप में डेविड वार्नर को चुना गया है, तो सही बात है। डेविड वार्नर कहाँ के हैं? तो ऑस्ट्रेलिया के हैं। तो दोनों को दोनों कथन आपके सही है, तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा प्रारंभ की गई श्रेष्ठ योजना का संबंध किससे है? जो श्रेष्ठ योजना है इसका संबंध किससे है? तो अनुसूचित जाति के मेधावी छात्रों को जो है गुणवत्तापूर्ण आवासीय शिक्षा प्रदान करना, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में मनाए गए त्योहारों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सम्मिलित नहीं है? इसमें से कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए, आदिपुरम तमिलनाडु तो सही है, अम्बुबाची महोत्सव असम का है, ये भी सही है, ओनम केरल का ये भी सही है। तो सारे के सारे सही सम्मिलित है, तो गलत कोई भी नहीं है, तो सभी जो आपके सही सम्मिलित है, तो डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में भारत का पहला स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? तो दिल्ली में किया गया है। दोबारा देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में भारत का पहला स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया है? तो दिल्ली में किया गया है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। 5 जून को मनाए गए विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का थीम था, तो इसका थीम क्या था? इकोसिस्टम रीस्टोरेशन, इकोसिस्टम रीस्टोरेशन, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक। नेक्स्ट है कि रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? तो भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा रखा गया है। इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कि अगर नोट करने बोलते हैं, अगर नोट नहीं भी करते हैं तो उसे थोड़ा दिमाग पर स्ट्रेस देके जो है दबाव देके याद रखिएगा। ठीक है। नेक्स्ट है कि किस अफ्रीकी देश में स्थित ज्वालामुखी नीरागोंगो में विस्फोट के कारण शहर को खाली कराना पड़ा? तो आपको याद रखना है कांगो गणराज्य में। ठीक है, कांगो गणराज्य में, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में प्रारंभ की गई सेज परियोजना का संबंध किस मंत्रालय से है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से संबंध है सेज परियोजना का। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लैंगिक समानता सूचकांक 2020-21 में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? तो इसमें जो है पहला स्थान मिला है छत्तीसगढ़ को, ठीक है, छत्तीसगढ़ को मिला है लैंगिक समानता सूचकांक में, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आदिवासी लोग हैं उनमें समानता ज़्यादा होता है महिला और पुरुष में, ठीक है, तो उसका पीछे रीजन क्या क्या था वो पूछा था। नेक्स्ट है कि इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नाफ्ताली बेनेट को, ठीक है, नाफ्ताली बेनेट को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में चर्चा में रहा टेबल माउंटेन किस देश में स्थित में है? तो दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021 में भारत का स्थान रहा, तो भारत को कौन सा स्थान रहा? तो भारत को उनचासवां स्थान रहा, ठीक है, उनचासवां। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 के संबंध में कौन सा कथन आपके सही नहीं है? तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके सही नहीं है। इसका आयोजन कजाकिस्तान में किया गया। प्रथम स्थान कजाकिस्तान तथा ईरान को मिला। भारत कुल चौदह पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा। तो इसमें आपको याद रखना है कि कोई भी जो गलत नहीं है, सारे के सारे सही हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपसे पूछा क्या था कि कौन से कथन जो आपके सही नहीं है, तो कोई भी कथन आपके गलत नहीं है, सारे सही है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा संकल्प से सिद्धि अभियान की शुरुआत की गई है? तो ट्राइफेड के द्वारा, ठीक है, ट्राइफेड के द्वारा। आप लोग सभी लोग ट्राइफेड का फुल फॉर्म लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, ट्राइफेड का फुल फॉर्म आप सभी लोग लिखिएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज अरोक अरोका का उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो पुर्तगाल में, ठीक है, पुर्तगाल में किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में पहला गैर क्वाड देश कौन बना जिसके साथ भारत ने टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद तंत्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो किसके साथ? रसिया के साथ में, ठीक है, रसिया के साथ में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। क्वाड में कितने कंट्री हैं? तो चार कंट्री हैं। कौन कौन कंट्री हैं? तो अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है और जापान है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कि यूनेस्को, यूनेस्को, ठीक है, यूनेस्को गुइलेमो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो मारिया रेसा को, ठीक है, मारिया रेसा को नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, मारिया रेसा को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संसद टीवी के प्रथम सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संसद टीवी के प्रथम सीईओ के रूप में जो है रवि कपूर को नियुक्त किया गया है, रवि कपूर को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
हाल ही में सुर्खियों में रहा अल अक्सा मस्जिद किस शहर में स्थित है? तो जो अल अक्सा मस्जिद है ये आपके यरूशलेम में स्थित है, ठीक है, यरूशलेम में स्थित है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 4 मई 2021 को वर्चुअल रूप से जो है जी ट्वेंटी देशों के पर्यटन मंत्रियों की बैठक किस देश में संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ इटली में, ठीक है, इटली में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वज्र प्रहार किन दो देशों के बीच किया जाने वाला थल सेना अभ्यास है? तो जो वज्र प्रहार होता है भारत और अमेरिका के बीच में होता है, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है कि वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021 पाने वाले पहले भारतीय और एशियाई महिला कौन बनी है, उनका नाम क्या है? तो कृति के करंत, ठीक है, कृति के करंत बनी है वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021 पाने वाली पहली भारतीय और एशियाई महिला, ठीक है, कृति के करंत। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश को हाल ही में टीबी मुक्त घोषित किया गया? हाल ही में जो है किस केंद्र शासित प्रदेश को हाल ही में जो है टीबी मुक्त घोषित किया गया है? तो लक्षद्वीप को, ठीक है, लक्षद्वीप को। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, लक्षद्वीप को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने किस देश के साथ जो है समुद्री पर्यावरण की रक्षा हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो जर्मनी के साथ में, ठीक है, जर्मनी के साथ में समुद्री पर्यावरण की रक्षा हेतु। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान की शुरुआत की है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा मेरी मास्क मेरी सुरक्षा अभियान लॉन्च किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के सबसे बड़े किडनी डायलिसिस अस्पताल का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो दिल्ली में किया गया। कहाँ पर? दिल्ली में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हर घर पानी हर घर सफाई मिशन किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? तो पंजाब राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है, पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य में भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है? तो केरल में, ठीक है, केरल में जो है भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु राजदूत के रूप में किसे चुना गया है? तो माइकल ब्लूबर्ग को, माइकल ब्लूबर्ग को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है कि प्लेटिपस, ठीक है, प्लेट प्लेटिपस जीव के संरक्षण हेतु दुनिया का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य किस देश में बनाया जा रहा है? तो कहाँ पर बनाया जा रहा है? ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश में दुनिया का पहला शिप टनल बनाया जाएगा? तो किस देश में जो है दुनिया का पहला शिप टनल बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है नॉर्वे में, ठीक है, नॉर्वे में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो नॉर्वे की सीमा है मैप में देख के कि किन किन राज्यों से लगती है। जिनको जानकारी है तो ऐसा ही लिखिएगा, अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप लोग मैप में देख के लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि 24 मार्च 2021 को मनाए गए क्षय रोग दिवस का थीम था, तो इसका थीम क्या था? The clock is tracking, the clock is tracking. तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए प्रसिद्ध गुच्छू मशरूम को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के गुच्छू मशरूम को जो है जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महिलाओं को संपत्ति में अधिकार देने वाला भारत का पहला राज्य हाल ही में कौन बना है? तो कौन बना है? उत्तराखंड बना है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2021 में कुंभ मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो वर्ष 2021 में जो है कुंभ मेले का जो आयोजन है हरिद्वार में किया गया। कहाँ पर? हरिद्वार में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रूपपुर परमाणु ऊर्जा परियोजना किस देश में, किस देश में जो है भारत और रूस द्वारा संचालित एक पहल है? तो कहाँ पर? बांग्लादेश में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन फ्रेंडली राजमार्ग कौन बना है? तो कौन बना है? दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्ग बना है, दिल्ली चंडीगढ़। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा जेंडर संवाद कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है? तो जो जेंडर संवाद कार्यक्रम है ये शुभारंभ किया गया किसके द्वारा? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बजट दो हज़ार, बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस में कहाँ जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की गई है? तो कहाँ पर केंद्रीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की गई है? तो लेह में। कहाँ पर? लेह में। और आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है।
नेक्स्ट है कि नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार सर्वाधिक बहुआयामी गरीब राज्य कौन है? तो बिहार है। तो बी इसका राइट आंसर होगा। नवंबर 2021 में चेक गणराज्य का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो चेक गणराज्य का जो प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है उनका नाम है महामहिम पेट्र फियाला को। महामहिम पेट्र फियाला को। तो ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस अंतरिक्ष संगठन ने दुनिया की पहली ग्रह रक्षा प्रणाली दोहरे क्षुद्र ग्रह पुनः निर्देशन परीक्षण को लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Double asteroid reduction test DART, याद रखिएगा डार्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एशियाई पैरा ओलंपिक समिति की घोषणा के अनुसार 2025 में एशियाई युवा पैरा खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ताशकंद उज्बेकिस्तान में किया जाएगा। तो बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि भारत, श्रीलंका और मालदीव के तट के तटरक्षकों का पंद्रहवां जो है त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास मालदीव में संपन्न हुआ, जिसे नाम दिया गया है, इसे क्या नाम दिया गया है? तो उसे नाम दिया गया है दोस्ती। क्या नाम दिया गया है? दोस्ती। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को जो है उनकी पुस्तक दिल्ली ए दिल्ली ए सेलिलोकियो के लिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? तो यम मुकुंद यम मुकुंदम को। किसे? यम मुकुंदम को प्रदान किया गया है, यम मुकुंदम को। तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि अंडर तेईस विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 50 किलोग्राम वर्ग में किस भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो शिवानी पवार ने जीता है। दोबारा देख लीजिए कि अंडर तेईस विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 50 किलोग्राम वर्ग में किस भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो शिवानी पवार ने जीता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत ने किस वर्ष तक सेना में ट्रिलियन डॉलर के निर्यात का लक्ष्य रखा है? तो आपको याद रखना है कब तक? तो 2030 तक। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार चेक कीजिएगा, आंसर तो खैर ठीक है, इसे क्वेश्चन चेक कीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट है कि सात से नौ नवंबर के मध्य छठे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों इंटरनेशनल आर्मी गेम्स का सातवां संस्करण वर्ष 2021 में कहाँ पर आयोजित किया गया? तो रूस में आयोजित किया गया। तो सी इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है कि जेफ बेजोस के साथ उनकी ब्लू ओरिजिन की स्पेस फ्लाइट से अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं? तो सबसे जो कम उम्र के व्यक्ति हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है ओलिवर डायमेन। क्या नाम है? ओलिवर डायमेन। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस दिवस को जो है विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? तो 14 अगस्त को। तो डी इसका राइट आंसर होगा। हाल ही में भारत का कौन सा राज्य रेलवे मानचित्र में शामिल हो गया है? हाल ही में भारत का कौन सा राज्य जो है रेलवे मानचित्र में शामिल हो गया है? तो मणिपुर शामिल हो गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अगस्त 2021 में इब्सा के पर्यटन मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो भारत ने किया है। किस देश ने किया है? भारत ने किया है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में हाल ही में जो है transforming food system youth innovation for human and planetary health theme के साथ अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो 12 अगस्त को मनाया गया। 12 अगस्त को मनाया गया है। ठीक है। नेक्स्ट है कि 12 अगस्त को किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S O three को लॉन्च किया जो असफल रहा? तो भारत की स्पेस एजेंसी इसरो के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या था कि जो तीसरा चरण था क्रायोजेनिक वाला, वो जो क्रायोजेनिक था वो ढंग से अपना परफॉर्मेंस नहीं दिया, जिसके कारण जो E O S O three mission है फेल कर गया। ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट है कि फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता कौन रही? तो बारबोरा क्रेजिकोवा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सिक्सटी सिक्सटी सेवन्थवा राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य की फिल्म को पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश के फिल्म को। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के किस नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो कोसी नदी पर। इसे नोट कर लीजिएगा सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी के लिए। ठीक है, कि डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है तो किस नदी पर? कोसी नदी पर। हाल ही में चर्चित पुस्तक, हाल ही में चर्चित पुस्तक जो है home in the world, home in the world के लेखक कौन है? तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन। ठीक है, होम इन द वर्ल्ड के जो लेखक कौन है? प्रोफेसर अमर्त्य सेन है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत सरकार ने सभी इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए किस रंग का नंबर प्लेट लगाने को अनिवार्य किया है? तो हरा रंग का, ठीक है, हरा रंग का जो है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत सरकार ने सभी जो जितने भी आपके इलेक्ट्रिक वाहन हैं उन सभी को जो है हरा रंग का प्लेट लगाना होगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, हरा रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम ए सी एस 1407 क्या है? तो आपको याद रखना है ये क्या है, तो सोयाबीन की नई किस्म है, सोयाबीन की नई किस्म है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 29 मई 2021 को रघुनाथ महापात्र का कोरोना से निधन हो गया, उनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो सारे कथन को पढ़ लीजिए। वे एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे, सही बात है। 2013 में उन्हें पद्म विभूषण सम्मान दिया गया, ये भी सही बात है। उन्हें 2018 में राज्यसभा के लिए नामित किया गया था, तो बिल्कुल सही। तो तीन ऑप्शन आपके सही है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि जल स्रोतों के संवर्धन तथा भूजल में वृद्धि के लिए प्रारंभ की गई योजना पर्वत धारा योजना का संबंध किस राज्य से है? तो जो पर्वत धारा योजना है उसका संबंध है हिमाचल प्रदेश से, ठीक है, हिमाचल प्रदेश से, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो भारत में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, वी वी आई है, सब मार्क कीजिए कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में होगा? तो भारत में होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल भारतीय स्थल भे, भेरा घाट लमेत घाट का संबंध किस राज्य से है? तो भेरा घाट और लमेत घाट का जो संबंध है यह मध्य प्रदेश राज्य से इनका संबंध है, ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य से, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 22 मई 2021 को जो है मनाए गए जैव विविधता दिवस का थीम क्या है? तो इसका थीम है we are part of the solution, ठीक है, we are part of the solution, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को क्या नाम दिया गया है? तो उसे नाम दिया गया है A seventy six, A seventy six उसे नाम दिया गया है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय मूल की किस महिला को जो है अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है? तो नीरा टंडन को। किसे? नीरा टंडन को, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को बास्केटबॉल हॉल ऑफ फेम 2020 में शामिल किया गया है? तो कोब ब्रायंट को, कोब ब्रायंट को, ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है। इस मिशन का नाम क्या है? तो इस मिशन का नाम है वाइपर। क्या नाम है? वाइपर, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा कब भेजा जाएगा? 2023 में। नेक्स्ट है कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? तो अंशु मलिक बन गई, ठीक है, अंशु मलिक बन गई। इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिएगा कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में जो है रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय पहलवान कौन बन गई हैं? तो अंशु मलिक बन गई हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हरे कृष्ण मेहताब द्वारा लिखित पुस्तक उड़ीसा इतिहास, उड़ीसा इतिहास का विमोचन किसने किया है? तो नरेंद्र मोदी ने, ठीक है, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो कौन सा कथन सही है इसे एक बार आप पढ़ लीजिए, ठीक है। पहला है कि यह विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021, तो सही बात है, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। इसमें प्रथम स्थान जो है आइसलैंड को मिलता है, तो बिल्कुल सही बात है। भारत को कौन सा स्थान मिलता है? तो भारत को जो है एक सौ चालीसवां स्थान मिलता है, ये भी सही है। और 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला था? तो एक सौ बारहवां। तो भारत जो है इस बार बहुत ज़्यादा पिछड़ गया है, मतलब पीछे चला गया है। तो सारे ऑप्शन आपके सही हैं, ठीक है, सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वित्तीय संस्थानों के लिए जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो न्यूजीलैंड बन गया, ठीक है, न्यूजीलैंड बन गया है। वित्तीय संस्थानों के लिए जो है जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश न्यूजीलैंड बना है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन, सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन आंदोलन की शुरुआत की है? तो किसके द्वारा? विरल देसाई के द्वारा, ठीक है, विरल देसाई के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का क्या नाम रखा गया है? तो उसका नाम रखा गया है the unicorn, the unicorn. तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन कब से कब तक किया गया है? तो 11 अप्रैल से 14 अप्रैल, ठीक है, 11 अप्रैल से 14 अप्रैल तक। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के देश के जो है पचहत्तर सौ में जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो आपको याद रखना है मेघालय में, ठीक है, मेघालय में जो जन औषधि क्या होता है, तो आप लोग जो सरकारी हॉस्पिटल होता है वहाँ पर देखिएगा जन औषधि केंद्र खुला रहेगा, ठीक है, जहाँ पर दवा जो होता है बहुत सस्ता मिलता है। नेक्स्ट है कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो ग्रेटर नोएडा में, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 14 फरवरी को किस बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर? कोचिंग बंदरगाह पर, ठीक है, कोचिंग बंदरगाह पर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वीवीआई क्वेश्चन मार्क कर लीजिएगा इसे। नेक्स्ट है कि किस भारतीय संगीतकार को, किस भारतीय संगीतकार को जो है अल्ट बीइंग आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ए आर रहमान को, ठीक है, ए आर रहमान को। नेक्स्ट है कि जनवरी 2021 में किस राज्य में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो मेघालय में, ठीक है, मेघालय में, इंपॉर्टेंट है। किस राज्य में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो मेघालय में। नेक्स्ट है कि सैन्य ताकत के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। पहला में कौन है? अमेरिका है। दूसरा कौन है? रूस है। तीसरा चाइना, चौथा भारत, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे नैसकॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नैसकॉम की जो पहली महिला चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है रेखा मेनन। क्या नाम है? रेखा मेनन। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस यात्री ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है? तो मिताली एक्सप्रेस को। किसे? मिताली एक्सप्रेस को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस व्यक्ति ने हैती के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया है, उसका नाम क्या है? तो एरियल हेनरी। क्या नाम है? एरियल हेनरी उनका नाम है। नेक्स्ट है कि ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग कर शैक्षणिक दस्तावेज जारी करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन बना है? तो महाराष्ट्र बना है। कौन बना है? महाराष्ट्र बना है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 4 से 5 दिसंबर 2021 को पाँचवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? तो अबू धाबी यूएई में किया गया है। अबू धाबी यूएई में किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदल के किसके नाम पर रखा है? तो बाला साहब ठाकरे के नाम पर रखा है, बाला साहब ठाकरे के नाम पर रखा है। उसके बाद नेक्स्ट आपका है, तो देख चुके हैं, इसे देख लीजिए, इसे देख लेते हैं कि बावनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, बावनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 20 नवंबर से 28 नवंबर 2021 के बीच हाइब्रिड रूप से कहाँ पर आयोजित किया गया? तो कहाँ पर? गोवा में आयोजित किया गया। कहाँ पर? गोवा में। नेक्स्ट है कि ओलंपिक खेलों में पहले भारतीय जिसे जिम्नास्ट स्पर्धा के जज के रूप में नियुक्त किया गया उनका नाम क्या है? तो दीपक काबरा उनका नाम है, दीपक काबरा उनका नाम है। नेक्स्ट है कि भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क कहाँ पर खोला गया है? तो मुंबई में खोला गया है। कहाँ पर खोला गया है? मुंबई में खोला गया है। नेक्स्ट है कि 2021 में हुए विधानसभा चुनाव के संबंध में निम्न में से कौन सा आपके सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए, पी विजयन आपके केरल के मुख्यमंत्री हैं, एन रंगास्वामी पुडुचेरी के, सही बात है। सर्बानंद सोनोवाल असम के मुख्यमंत्री हैं, ये गलत है, सर्बानंद सोनोवाल नहीं है। एम के स्टालिन कौन है? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, तो सही है। सी वाला जो ऑप्शन है आपके गलत हो जाएगा। दो क्वेश्चन और देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किसे उच्च सदन मतलब कि राज्यसभा का राज्यसभा का नेता नियुक्त किया है? तो आपको याद रखना है कि उस सदन का नेता जो किसे नियुक्त किया गया है? तो पीयूष गोयल को नियुक्त किया गया है, पीयूष गोयल को नियुक्त किया गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार वर्ष 2032 में ओलंपिक खेलों की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? तो ऑस्ट्रेलिया के द्वारा की जाएगी। देखिए जो आपका एक से सात ये क्वेश्चन छूट गया था प्रैक्टिस सेट नंबर दस का। देखिए एक्चुअली सही बात तो है कि हमने इसका वीडियो रिकॉर्ड किया था, लेकिन जब हम एडिट कर रहे होंगे तो उस समय क्या हुआ होगा कि कहीं पर जो ये स्किप कर गया होगा उसके कारण ये वीडियो में कवर नहीं हो पाया था। लेकिन कोई बात नहीं है, उसे हम लास्ट में कवर कर देते हैं। आप लोगों ने बता दिया, उसके लिए धन्यवाद। तो पहला क्वेश्चन आपका इसमें है कि एशिया पावर इंडेक्स 2021 के संदर्भ में कौन सा कथन आपके सही है? तो इस इंडेक्स में जो है कुल 26 देशों को आपके शामिल किया गया है और भारत का स्थान चौथा मिला है एशिया पावर इंडेक्स 2021 में, और यूएसए का स्थान पहला मिला है, तो सही बात है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की आधारशिला कहाँ पर रखी है? तो नोएडा उत्तर प्रदेश में रखे हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में हैदरपुर आर्द्र भूमि को रामसर साइट की सूची में शामिल किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। और किस नंबर का है? तो सैंतालीसवां सैंतालीसवें नंबर का रामसर साइट है ये भारत का। उत्तर प्रदेश का किस नंबर का है? तो नौवें नंबर का है। सबसे अधिक रामसर साइट कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में है।
नेक्स्ट है कि अक्टूबर 2021 में भारत ने किस देश के साथ जो है मित्र शक्ति 2021 संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया है? तो श्रीलंका के साथ में किया है, तो डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि यूएई के किस मेजर जनरल को अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रवर्तन एजेंसी इंटरपोल ने अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया है? अहमद नसीर अल रईसी को, अहमद नसीर अल रईसी को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना के नए स्ट्रेन को B point one point one पाँच सौ उनतीस वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा है, जिसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा क्या नाम दिया गया है? तो ओमिक्रॉन नाम दिया गया है। ओमिक्रॉन सबसे पहले किस देश में फैला है? तो दक्षिण अफ्रीका में फैला है, नोट कीजिएगा, पूछा जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में राष्ट्रपति कोविंद ने पद्म पुरस्कार 2020 प्रदान किया, इनमें किस केंद्रीय मंत्री को मरणोपरांत जो है पद्म विभूषण से सम्मानित नहीं किया गया है? तो अरुण जेटली को किया गया है, सुषमा स्वराज को भी किया गया है, जॉर्ज फर्नांडिस को भी किया गया है, जबकि मनोहर पर्रिकर को नहीं किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक all time all time favourites for children किसके द्वारा लिखी गई है? तो रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया है। तो बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन आपके सही है? तो इस ओलंपिक में पदक तालिका में जो अमेरिका शीर्ष पर रहता है तो सही है। इस ओलंपिक में पदक तालिका में भारत का स्थान अड़तालीसवां है तो ये भी सही है। तो दोनों के दोनों कथन आपके सही है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बजट में घोषित प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना के तहत आवंटित राशि कितना है? तो कितना राशि आवंटित किया गया है? तो चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया, चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया आपके आवंटित किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि 2021-22 के केंद्रीय बजट का कुल व्यय कितना है? तो कुल व्यय कितना है आपके? तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, तो चौंतीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखिए कोई भी क्वेश्चन अब छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि लगभग जो छूटा था ये रात को एडिट हुआ था वीडियो, हो सकता है उसी में कोई दिक्कत आ गया होगा, लेकिन इसमें अब बाकी जो भी वीडियो अपलोड हुए हैं उसमें कहीं पर कोई दिक्कत नहीं है। अगर कहीं दिक्कत भी है तो आप लोग बताइएगा, अगर कोई दिक्कत होगा तो उसका सोल्यूशन करने का प्रयास किया जाएगा। तो टोटल टोटल हम लोगों ने आपके 750 क्वेश्चन को कवर किया है, जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। Thank you.